रावण अपनी जगह ठीक थे, वो प्यार में थे। रणबीर की Ramayan का ये कौन सा एंगल है? Ramayan को लेकर एक बार फिर से छिड़ा विवाद। Ramayan के कास्टिंग डायरेक्टर मुकेश छाबड़ा ने रावण को बताया सही। कभी रावण पर ऐसा ही बयान देकर बुरे फंसे थे सैफ अली खान, मांगी थी माफी। इस बयान से लोगों की धार्मिक भावनाओं को पहुंच सकती है ठेस। क्या फिल्म पर पड़ेगा इसका कोई असर? दोस्तों, नितेश तिवारी की Ramayan लगातार सुर्खियों में है। फिल्म में भगवान राम की भूमिका में Ranbir Kapoor नजर आने वाले हैं, जबकि साई पल्लवी इसमें मां सीता बनेगी। यह फिल्म अपनी जबरदस्त कास्टिंग के कारण खूब एक्साइटमेंट बढ़ा रही है। चर्चा है कि इस फिल्म में रावण के रोल में केजीएफ फेम यश नजर आएंगे, लेकिन इस बीच फिल्म के कास्टिंग डायरेक्टर मुकेश छाबड़ा ने एक अजीब सा बयान दिया है। उन्होंने एक पॉडकास्ट में रावण को एक तरह से सही बताया है। जी हां, सुशांत सिंह राजपूत के साथ दिल बेचारा बनाने वाले मुकेश छाबड़ा ने कहा है कि रावण अपनी जगह ठीक था, वो भी तो प्यार में था। दरअसल बात कुछ ऐसी है कि रणवीर अलाहाबादिया के पॉडकास्ट में मुकेश छाबड़ा Ramayan की कास्टिंग पर बात कर रहे थे। उन्होंने बताया कि इसमें हनुमान के रोल में उन्होंने एक बेहद प्यारे एक्टर को कास्ट किया है, जबकि लक्ष्मण के किरदार में एक टीवी एक्टर को चुना गया है। इसी दौरान फिल्म में रावण के रोल की बात आई। इस पर मुकेश छाबड़ा ने कहा कि वो इस किरदार के कास्टिंग के दौरान किन बातों का ध्यान रख रहे थे। मुकेश छाबड़ा ने कहा, यार वो भी तो प्यार में ही थे ना, वो बदला लेना चाहता था, लेकिन वो प्यार में भी था। जहां तक मैं रावण को समझता हूं, वो दुष्ट और प्रतिशोधी था, लेकिन उसका बदला अपनी बहन के प्रति प्रेम से प्रेरित था। उसने अपनी बहन के लिए वही किया जो उसे करना था। वो भी अपने तरफ से ठीक थे। युद्ध में दोनों पक्ष मानते हैं कि वो सही है, लेकिन आखिरकार रावण प्रेम से प्रेरित था। कभी रावण पर बयान देकर बुरे फंसे थे सैफ अली खान, मांगनी पड़ी थी माफी। जिस रावण ने सीता मां का हरण किया, जिसने भगवान राम को युद्ध के लिए विवश किया, उस रावण को सही ठहराने वाले मुकेश छाबड़ा पहले नहीं है। कुछ साल पहले एक्टर सैफ अली खान ने भी ये कहकर खुद को मुश्किल में डाल दिया था कि वो आदि पुरुष में रावण का मानवीय पक्ष दिखाना चाहेंगे, मनोरंजन का स्तर बढ़ाएंगे, सीता के अपहरण और राम के साथ युद्ध को उचित ठहराएंगे, जो उसके लिए लक्ष्मण द्वारा अपनी बहन शूर्पणखा के साथ किए गए व्यवहार का बदला था। सैफ अली खान ने बयान पर माफी मांगते हुए कहा था, मुझे पता चला है कि एक इंटरव्यू के दौरान मेरे एक बयान ने विवाद पैदा कर दिया, लोगों की भावनाओं को ठेस पहुंची है। मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था। मैं सभी से ईमानदारी से माफी मांगना चाहता हूं और अपना बयान वापस लेना चाहता हूं।